Hello everyone, current affairs to M C Q की सीरीज में छब्बीस ऑफ नवंबर पे हम पहुंच चुके हैं और यहाँ पे the Hindu P I B के current affairs जो हैं उसको एमसीक्यू के थ्रू हम कवर करेंगे। This is brief introduction about me. My name is Prince Luthra, all India rank five seventy seven from U P S C C S E two thousand fourteen batch. अभी हम देख लेते हैं जो टॉपिक्स हम डिस्कस करने वाले हैं। वेरियस टॉपिक्स न्यूज़पेपर में दिए गए थे, जैसे कि यूएन चिल्ड्रंस फंड के बारे में मेंशन किया गया था, BrahMos का भी एक रिसेंट ट्रायल किया गया है, then section sixty nine A भी न्यूज में था, National Nutrition Mission के ऊपर भी एक एमसीक्यू हम डिस्कस करेंगे। एक क्वेश्चन हमारा री इन्वेस्ट ट्वेंटी ट्वेंटी पे रहने वाला है एंड सहकार प्रज्ञा के ऊपर भी हमने एक क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करना है। एग्रो प्रोसेसिंग क्लस्टर्स को भी हम देखेंगे, then desalination क्या टेक्निक होती है इसके बारे में जानेंगे, एंड फाइनली Cyclone Nivar और इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन के ऊपर हम डिस्कस करते हुए पूरे लेक्चर को रिवाइज करने वाले हैं। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप at the rate Prince underscore Luthra पे डायरेक्टली मुझे टेलीग्राम कर सकते हैं, चाहे वो आपका प्रीलिम्स को लेकर डाउट हो, मेंस को लेकर डाउट हो या फिर इंटरव्यू को लेकर डाउट हो। जो नए मेंबर्स जिन्होंने अभी हमारी वीडियो सीरीज और टेस्ट सीरीज को ज्वाइन किया है उनको welcome कर लेते हैं। तो Udham Singh, Neelam Yadav, Lovedeep, Manav and Amit Kumar Meena, welcome to the new members. चलिए कुछ चीज मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूं, because देखिए प्रीलिम्स ट्वेंटी ट्वेंटी जो है अभी जा चुका है और प्रीलिम्स ट्वेंटी ट्वेंटी वन जो है ऐसा काफी सारे लोगों को लग सकता है कि इसको आने में ट्वेंटी ट्वेंटी वन के एग्जाम को आने में अभी काफी टाइम है। बिलीव मी, ऐसा लगता है जब एग्जाम जो है आपका छह सात आठ महीने दूर होता है, बट यहाँ पर टाइम कितनी जल्दी upsc की प्रिपरेशन में बीत जाता है आपको पता भी नहीं चलेगा। बहुत सारी चीजें आपने सोच रखी होंगी कि अगले छह महीने में हम कवर करेंगे, जो भी बुक्स आपने मल्टीपल बुक्स ले रखी होंगी उसको कवर करेंगे, mock test भी कर लेंगे, राइटिंग प्रैक्टिस भी कर लेंगे, लेकिन ये चीज आप करना शुरू करेंगे। बहुत से लोग सोच रहे होंगे जनवरी से शुरू करेंगे, फेब से शुरू करेंगे, मार्च से शुरू करेंगे, बट उस वजह से ही काफी सारी चीजें और काफी सारा जो टाइम अभी आपके हाथ में वो निकल जाएगा। काफी सारे स्टूडेंट्स को मैंने कहा था कि mock test सीरीज जो उसे स्टार्ट कर दीजिएगा, but I am not sure कि कितने लोगों ने स्टार्ट किया। मैंने ये भी कहा था कि मेंस आंसर राइटिंग जो है उसकी भी प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिएगा, बट अगेन ये भी मुझे नहीं पता कि कितने लोगों ने इस चीज को करना शुरू किया है। प्रैक्टिस जो है upsc mock test सीरीज की प्रैक्टिस या फिर मेंस आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस शुरू नहीं करी है तो I suggest you कि प्लीज इसे स्टार्ट कर दीजिए, because देखिए upsc का जो एग्जाम है ना, it is not the school like exam. ये कोई स्कूल या कॉलेज का एग्जाम नहीं है। यहाँ की जो रिक्वायरमेंट है वो डिफरेंट तरीके की रिक्वायरमेंट है जो कि कंसिस्टेंसी डिमांड करती है आपकी साइड से। तो अगर आप एवरीडे बेसिस पे एमसीक्यू को प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, mock test को नहीं लगा रहे हैं स्टार्टिंग से, सिर्फ लास्ट के लिए इसे रख रहे हैं, सोच रहे हैं कि राइटिंग प्रैक्टिस अभी नहीं करते हम लास्ट में कर लेंगे, बिलीव मी ये चीज आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम दे सकती है। अगर आप हंड्रेड परसेंट कमिटेड हैं इस एग्जाम को लेके, आप जानते हैं कि इस एग्जाम को क्रैक करना उतना आसान भी नहीं है, this is the mother of all exam, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इसको क्रैक करना इंपॉसिबल है। It is crackable, it is possible to crack this exam, but उसके लिए कुछ स्टेप्स जो होते हैं वो आपको फॉलो करने पड़ेंगे एवरीडे बेसिस पे, जो कि मैं आपको टाइम टू टाइम बताता रहता हूं और मैं नहीं चाहता कि किसी भी वजह से आप उन स्टेप्स को फॉलो ना करें। देखिए उन स्टेप्स को फॉलो करके जब आपको सक्सेस मिल सकती है तो क्यों शॉर्ट टर्म प्लेजर के लिए आप उनको नहीं करते। जैसे कि आप राइटिंग प्रैक्टिस जो है, इसको नहीं कर रहे हैं, इसको प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, जो भी आंसर्स आपको लिखने होते हैं। क्यों? क्योंकि आपको लगता है कि पहले मैं एक बुक कवर कर लेता हूं, मैं प्रीलिम्स के बाद करना शुरू करूंगा, या अभी नहीं मैं थोड़ी सी लेटर स्टेज पे शुरू करूंगा। Why not today? जब आपको पता है कि this is very important stage to crack this examination, और आपको ये भी पता है कि कहीं ना कहीं आप इसे काफी टाइम से पोस्टपोन करते आ रहे हैं, तो क्यों ना इसे स्टार्ट किया जाए जब आप जानते हैं कि इसके बिना आप मेंस के एग्जाम को क्रैक नहीं कर सकते हैं। सिमिलरली mock test की बात करें, अगर आपको पता है कि mock test और एमसीक्यू प्रैक्टिस काफी इंपॉर्टेंट होती है प्रीलिम्स एग्जाम को क्रैक करने के लिए, so why to defer it, why to postpone it, क्यों नहीं आप mock test को अटेम्प्ट कर रहे हैं? तो ये चीजें आपको करनी पड़ेंगी, mock test हो, राइटिंग प्रैक्टिस हो, और इनसे भी एक इंपॉर्टेंट एरिया है जो है रिवीजन। जो भी चीज आप पढ़ते हैं, मैंने आपको बताया था पूरा रिवीजन के ऊपर मैंने एक टॉपिक क्रिएट किया था जिसमें बताया था कि किस तरीके से रिवीजन करनी चाहिए। अर्ली मॉर्निंग जो पहली चीज आपकी होनी चाहिए वो रिवीजन होनी चाहिए। रात को सोने से पहले भी आपने जो पूरा दिन पढ़ा है उसकी रिवीजन आपको करनी है। But how many of you are actually doing it? तो यहाँ पे अपने आप में आपको एक इंट्रोस्पेक्शन करने की जरूरत है कि जो रिवीजन के बारे में बात करी गई थी, जो mock test के बारे में बात करी गई थी, जो राइटिंग प्रैक्टिस के बारे में बात करी गई थी, क्या आप वो कर रहे हैं या नहीं कर रहे? अगर कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, it means आप जो है अपने पाथ पे सही डायरेक्शन में आगे बढ़ रहे हैं। नहीं कर रहे then you have to ask कि आप कितने सीरियस हैं इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए। तो अगर अभी भी आपने mock test लगाना नहीं शुरू किया है तो please this is a high time, December almost आ गया है आपका, इसे अटेम्प्ट करना, mock test को अटेम्प्ट करना प्लीज शुरू कर दीजिए। चलिए, आप चाहें तो जो free mock test exam dot netmock dot com के ऊपर अवेलेबल है वहां जाके जो फ्री mock test है उससे शुरुआत कर सकते हैं और वो अटेम्प्ट कर सकते हैं। हमारी जो प्री कम मेन सीरीज है उस पर विंटर फिफ्टी कोड को आप यूज कर सकते हैं, because काफी सारे स्टूडेंट्स ने रिक्वेस्ट किया था कि वो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, that's why एक स्पेशल डिस्काउंट जो है निकाला गया है। तो आप कोशिश करिएगा because there is no time period for this discount. हो सकता है इसे कल ही हटा लिया जाए, हो सकता है एक हफ्ते के बाद हटाया जाए, तो कोशिश करिएगा जितनी जल्दी आप इसको यूज कर सकते हैं यूज कर लीजिएगा for pre cum main series. Marking scheme की बात करें तो देखिए आप जानते हैं कि छह या छह से ज्यादा क्वेश्चन आपको करेक्ट करने होते हैं to be in the safe zone, जो कि आपकी अपर टू ब्रैकेट्स हैं। छह से कम स्कोर आपका आता है तो आप कोशिश करिएगा दोबारा से अटेम्प्ट करने की, और चाहें तो अपने नोट्स भी जो है वो बना सकते हैं। चलिए आज के पहले क्वेश्चन पे चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन बात करता है यूएन चिल्ड्रंस फंड को लेकर। देखिए टॉपिक जो है यूएन चिल्ड्रंस फंड है, इसको आप अंडरलाइन करें, जो पूछा है स्टेटमेंट करेक्ट उसको आप सर्कल में डालें, और यहाँ पे अब वन बाय वन हम स्टेटमेंट को पढ़ते हैं। पहली स्टेटमेंट यूएन चिल्ड्रंस फंड के बारे में कहती है it became a permanent part of the United Nation in nineteen fifty three. उन्नीस सौ तिरपन के अंदर यह यूनाइटेड नेशन का एक परमानेंट पार्ट बन गया था। हो सकता है it is guided by convention on the rights of child. तो जो convention on the rights of child आपको याद होगा दो लेक्चर पहले हमने इसके बारे में पढ़ा था, उसके द्वारा इसे गाइड किया जाता है। हो सकता है it was awarded the Nobel Prize for peace for promotion of brotherhood among nation. तो नेशंस के अंदर जो आपका ब्रदरहुड होता है, भाईचारा होता है, उसको भी प्रमोट करने के लिए इस यूएन फंड को, चिल्ड्रन फंड को यहाँ पे नोबेल पीस प्राइज जो है वो दिया जा चुका है। सोचिए फिर डिस्कस करते हैं।
चलिए डिस्कस करते हैं। होप आपने इसके आंसर के बारे में सोच लिया होगा। देखिए यूएन चिल्ड्रंस फंड जो है ना, इसकी शुरुआत हुई थी एस आईसेफ, जिसका नाम था इंटरनेशनल चिल्ड्रंस इमरजेंसी फंड। इसे यूएन ने, यूनिसेफ ने क्रिएट किया था नाइनटीन फोर्टी सिक्स के अंदर और बाद में इसे यूनिसेफ के तौर पे ही जाना जाने लगा। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। ये जो था UNICEF became a permanent part of United Nation in nineteen fifty three. ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, पहली स्टेटमेंट आपकी करेक्ट हो जाती है। उसका एक परमानेंट कंपोनेंट के तौर पे ये उन्नीस सौ तिरपन में बना था। शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ छियालीस में एस आईसेफ, ये ध्यान रखिएगा। यहां पे अगर बात करी जाए कि convention on the rights of child जो है वो इसको गाइड करते हैं, तो ये सेकंड स्टेटमेंट आपकी ठीक है। और यूनिसेफ को ब्रदरहुड को प्रमोट करने के लिए नोबेल पीस प्राइज जो है वो भी दिया जा चुका है। तो तीनों स्टेटमेंट ठीक है। यूनिसेफ अभी काफी न्यूज में था क्योंकि यूएन चिल्ड्रंस फंड यूनिसेफ जो है ये तीन सौ पचास से ज्यादा ग्लोबल पार्टनर्स के साथ, जिसमें एयरलाइंस हैं, लॉजिस्टिक्स पार्टनर्स हैं, शिपिंग लाइंस हैं, उनके साथ काम कर रही है ताकि कोविड नाइनटीन की वैक्सीन जैसे ही अवेलेबल होती है, बिलियंस ऑफ सच वैक्सीन जो है वेरियस कंट्रीज के अंदर प्रोवाइड कराई जा सके in the minimum possible time. कम से कम समय में ये जो दवाई है, ये जो वैक्सीन है, इसे प्रोवाइड कराया जा सके सभी लोगों को। इस चीज के लिए यूनिसेफ काम कर रहा है। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? यूनिसेफ का आंसर जो होगा फर्स्ट क्वेश्चन का D will be the correct answer. ये चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं। एक बार हेडक्वार्टर देख लीजिए कहां पे है, न्यूयॉर्क सिटी के अंदर है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड के ऊपर। क्वेश्चन नंबर सेकंड जो है BrahMos के बारे में है। पूछा कि BrahMos के बारे में बताइए, यहां पर कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है। Basically land attack version of BrahMos के बारे में बताना है, जो अभी रिसेंटली एक ट्रायल किया गया है। तो पूछा गया है कि बताइए कौन सी स्टेटमेंट ठीक है। पहली कहती है इसकी जो रेंज है वो चार सौ किलोमीटर है। ये एक सबसोनिक क्रूज मिसाइल है, हो सकता है। It was test fired at integrated test range Chandipur Orissa. इसको अभी टेस्ट फायर कहां से किया गया? चांदीपुर उड़ीसा से किया गया है। सोचिए फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, तो अभी एक दिन पहले ही इसे सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया है। It's a surface to surface supersonic cruise missile BrahMos, जो कि पूरी सीरीज का एक पार्ट है। BrahMos की आप, आपको पता है BrahMos की एक पूरी सीरीज है जिसमें इसके काफी सारे वर्जन आते हैं BrahMos के, जिसमें से लैंड अटैक वर्जन जो है इसको अभी टेस्ट फायर किया गया है। कहां से? अंडमान एंड निकोबार से। तो यहाँ पे टेस्ट फायर की जो लोकेशन है that is not Chandipur Orissa. Chandipur Orissa नहीं है, हालांकि काफी सारी चीजें चांदीपुर उड़ीसा से भी टेस्ट फायर करी जाती हैं। इस वजह से मैं आपको ये मैप लोकेशन दिखाने वाला हूं चांदीपुर की। बट this time जो टेस्ट फायर किया गया लैंड अटैक वर्जन का वो अंडमान निकोबार से किया गया and it was a successful trial. तो यहाँ पे थर्ड स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट है, सेकंड भी इनकरेक्ट है because it is not subsonic, it is supersonic. और जो रेंज है यहाँ पे वो चार सौ किलोमीटर। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? Answer will be C. अगर आप डिफरेंस पूछे कि सबसोनिक सुपरसोनिक में क्या होता है, बेसिकली देखिए सिंपल लैंग्वेज में सबसोनिक जब स्पीड जो होती है मिसाइल की या बुलेट की वो less than the speed of sound होती है, वो जो आवाज जो ध्वनि की जो स्पीड होती है उससे कम होती है, उसे कहते हैं सबसोनिक। ठीक है, अगर ध्वनि की तीव्रता से वो ज्यादा होती है उसे कहते हैं सुपरसोनिक। चलिए एक बार लोकेशन देख लीजिए एक बार चांदीपुर की। सो, यहाँ उड़ीसा के Eastern coast Chandipur is located. चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के ऊपर। क्वेश्चन नंबर थ्री जो है सेक्शन सिक्सटी नाइन ए को लेकर है। पूछा गया section sixty nine A of the Information Technology Act जो है इसके बारे में बताएं कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। देखिए सेक्शन सिक्सटी नाइन ए के ऊपर क्वेश्चन मेंस के अंदर भी पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ये, काफी इंपॉर्टेंट सेक्शन है। अब यहां पर क्वेश्चन जो पूछ रहा है उसको देख लेते हैं एक बार। पहली स्टेटमेंट कहती है it gives the central government the power to block public access to any information online, whether on website or mobile apps. चाहे वो वेबसाइट पे हो, मोबाइल एप्स पे हो, अगर गवर्नमेंट चाहे किसी भी यहाँ पे वेबसाइट का जो एक्सेस है, पब्लिक एक्सेस, उसको रोका जा सकता है, इंफॉर्मेशन का एक्सेस रोका जा सकता है। If a website threatens India's defence, its sovereignty, integrity, friendly relation with foreign countries and public order, government उसको बैन कर सकती है। तो अगर कोई भी वेबसाइट ऐसा कोई कंटेंट दे रही है जिससे हमारी यूनिटी और इंटेग्रिटी को खतरा होता है, हमारे रिलेशन, हमारे जो फ्रेंडली कंट्रीज हैं, हमारे जो फ्रेंड्स हैं उनके साथ खराब होते हैं, या फिर पब्लिक ऑर्डर जो है वो खराब होता है, तो उन वेबसाइट्स को बैन किया जा सकता है after following the due procedure. सोचिए फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, तो रिसेंटली जो गवर्नमेंट है उसने तैंतालीस मोबाइल एप्लीकेशन, जिसमें ज्यादातर चाइनीज एप्लीकेशन है, जिसमें Ali suppliers, Ali Express, Ali Pay, Cashier, CamCard, DingTalk, इन सबको यहां पर बैन किया है, क्योंकि ऐसा कहा गया है ये जो एप्लीकेशंस है ये कहीं ना कहीं आपकी नेशनल सिक्योरिटी, इंटेग्रिटी और सोवरेनिटी को खतरा पहुंचा रही है। होता है क्या, देखिए जब भी कोई ऐप आप डाउनलोड करते हैं वो सबसे पहले तो मांगती है आपसे एक्सेस आपके कॉन्टैक्ट्स का, आपकी फोटोज का, आपकी गैलरी का, और ये एक्सेस देने के बाद सारा का सारा डेटा जो है वो एक्सेस कर पाते हैं, और इस एक्सेस डेटा को वो चाहे तो अपने पास स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो कहीं ना कहीं जब सिटीजन्स का डेटा इन ऐप्स के पास चला जाएगा, चाइनीज ऐप्स के पास, तो हमारी जो सिक्योरिटी है उसको तो खतरा हो गई। बहुत से लोग जो हैं वो कहते हैं आधार में हम डेटा नहीं देंगे, आधार में डेटा नहीं देना चाहते हैं, लेकिन जब भी कोई चाइनीज ऐप डाउनलोड करते हैं तो वहां पे सारा का सारा डेटा दे देते हैं। तो जब हमारी गवर्नमेंट खुद डेटा मांगती है आपसे, आपकी खुद की सिक्योरिटी के लिए, तब तो बहुत सारे लोग मना करते हैं, लेकिन कोई भी एक्स वाई जेड ऐप जब आपसे एक्सेस मांगती है आपके डेटा का, चाहे वो आपके कॉन्टैक्ट्स हों, चाहे वो आपके फोटोज हों, चाहे वो आपकी इंफॉर्मेशन हो, तो हम उसको अलाउ कर देते हैं। तो इसी चीज को रोकने के लिए ही यहां पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है इन्होंने एक इनिशिएटिव लिया है और काफी सारी चाइनीज ऐप्स को पहले भी बैन किया गया था और अब भी बैन किया गया है। तो यहाँ पे ये जो दोनों पॉइंट्स हैं आपको काफी ज्यादा हेल्प करेंगे मेंस के अंदर आंसर लिखने के लिए भी, क्योंकि यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट अगर चाहे तो पब्लिक एक्सेस तो रोक ही सकती है अगर कोई भी ऐसी साइट या एप्लीकेशन इस तरीके से चीजें कर रही है। साथ में ही अगर कोई वेबसाइट हमारी सोवरेनिटी, इंटेग्रिटी को भी खतरा पहुंचा सकती है या फिर हमारे फ्रेंडली रिलेशन आसपास की कंट्रीज के साथ खराब कर सकती है या देश के अंदर कोई माहौल को खराब कर सकती है, तो उनको बैन किया जा सकता है। तो यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट ठीक होने की वजह से आंसर हो जाएगा सी। इसी वजह से सेक्शन सिक्सटी नाइन ए जो I T act का है ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के ऊपर। क्वेश्चन नंबर फोर जो है नेशनल न्यूट्रिशन मिशन को लेकर है। पूछा गया नेशनल न्यूट्रिशन मिशन के बारे में बताइए कौन सी स्टेटमेंट आपकी ठीक है। पहली स्टेटमेंट कहती है it aims to improve nutritional outcome for children, pregnant women and lactating mother. तो तीन कैटेगरीज हैं, चिल्ड्रन है, प्रेग्नेंट वुमेन है, लैक्टेटिंग मदर है, उनके लिए न्यूट्रिशन आउटकम को हमें इंप्रूव करना है। अस्सी परसेंट जो इसका बजट आता है वो मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक से आता है। सोचिए फिर डिस्कस करेंगे, आपको करेक्ट बताना है। चलिए, तो यहाँ पे रिसेंटली नीति आयोग ने एक यहाँ पे रिपोर्ट रिलीज किया है जिसका नाम है accelerating progress on nutrition India, what will it take. ये बेसिकली थर्ड प्रोग्रेस रिपोर्ट है नेशनल न्यूट्रिशन मिशन या फिर जिसे हम कहते हैं पोषण अभियान। तो पोषण अभियान के ऊपर जो थर्ड प्रोग्रेस रिपोर्ट है वो नीति आयोग के द्वारा रिलीज करी गई है। इसी वजह से ये न्यूज में थी, मैं आपको इसमें न्यूज़पेपर कटिंग भी दिखाऊंगा। यहाँ पे अगर हम पोषण अभियान की बात करते हैं तो fifty percent of total budget that comes from World Bank और अदर मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक। तो वहां कहां से आता है? वर्ल्ड बैंक से आता है और दूसरे एसोसिएटेड बैंक से पचास परसेंट इसका बजट आता है। रिमेनिंग फिफ्टी परसेंट जो होता है वो सेंट्रल बजटरी सपोर्ट के थ्रू दिया जाता है। तो सेकंड स्टेटमेंट हो जाती है इनकरेक्ट। ए और सी को आप करिए एलिमिनेट, it means answer या तो बी होगा या फिर डी होगा। अब फिफ्टी परसेंट आपकी पॉसिबिलिटी बढ़ गई यहाँ पर। अगर हम पहली स्टेटमेंट को देखें तो नेशनल न्यूट्रिशन मिशन के अंदर हम कब से पढ़ते आ रहे हैं इस तरीके के जो भी मिशन होते हैं न्यूट्रिशन को इंप्रूव करने के लिए, उसमें बच्चों को, प्रेग्नेंट विमेन को और लैक्टेटिंग मदर को इंक्लूड किया जाता है। तो काफी कॉमन सेंसिकल स्टेटमेंट थी। फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है, आंसर हमारा हो जाता है बी। ध्यान रखिएगा पोषण अभियान के बारे में भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं which is question number fifth, जो कि री इन्वेस्ट ट्वेंटी ट्वेंटी के बारे में है। पूछा गया है री इन्वेस्ट ट्वेंटी ट्वेंटी के बारे में बताइए कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। पहली स्टेटमेंट कहती है it is being organised by Ministry of Jal Shakti. जो री इन्वेस्ट ट्वेंटी ट्वेंटी है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया है। इस बार का जो थीम है वो है innovation for sustainable energy transition. हो सकता है ये भी। It will feature conference on renewables and future energy choices. तो यहाँ पे कॉन्फ्रेंस किसके ऊपर करी जा रही है कि रिन्यूएबल्स को कैसे यूज किया जा सकता है और फ्यूचर के अंदर कैसी कैसी एनर्जी जो है उसका इस्तेमाल में लाया जा सकता है। सोचिए फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, तो अच्छी चीज ये है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो है वो third global renewable investment meet जो है हमारी third global renewable energy investment meeting and expo, इसी वजह से री इन्वेस्ट इसे इसलिए ही कहा जाता है। री इन्वेस्ट की फुल फॉर्म क्या है? Renewable energy investment meeting and expo twenty twenty. इसको यहां पे ऑर्गेनाइज किया जा रहा है हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। कब? आज ही twenty six of November twenty twenty को। तो आज ही आपको ये काफी सारे न्यूज चैनल्स पे भी देखने को मिलेगा। तो इसका इनॉग्रेशन हो रहा है और ये इनॉग्रेशन के पीछे जो हिस्ट्री है वो भी काफी स्ट्रॉन्ग है। दो हज़ार पंद्रह से अठारह तक दो एडिशन जो है इसके हो चुके हैं। This is the third edition और वो जो दो एडिशन है काफी सक्सेसफुल रहे हैं, जहां पर कॉन्फ्रेंस के अंदर प्रमोशन किया गया है रिन्यूएबल एनर्जी का, कैसे इसे इस्तेमाल में लाया जा सकता है और कैसे इसे as a future source of energy के तौर पे यूज किया जा सकता है। ठीक है, अब आपको बेसिक क्राइटेरिया पता चल गया कि री इन्वेस्ट किसके बारे में है, आर ई मतलब रिन्यूएबल एनर्जी, और जब रिन्यूएबल एनर्जी की बात होती है तो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति का वहां पे रोल नहीं होगा। अगर आपको आर ई की फुल फॉर्म पता होती तो डेफिनेटली ए को आप एलिमिनेट कर देते और आपको ये पता चल जाता M N R E, that is ministry of new and renewable energy का रोल इसके अंदर काफी कॉन्स्पिक्यूअस है, काफी सिग्निफिकेंट है, क्योंकि एम एन आर ई ही इसे दो दिन के लिए, रादर तीन दिन के लिए, छब्बीस तारीख से लेकर अट्ठाईस तारीख तक इसे ऑर्गेनाइज कर रही है। और क्योंकि पहली स्टेटमेंट आप एलिमिनेट कर पाए तो ए और बी को आपने एलिमिनेट कर दिया, it means तीसरी स्टेटमेंट के बारे में आपको सोचने की जरूरत नहीं है, वो तो ठीक होगी ही होगी, क्योंकि यहाँ पे रिन्यूएबल और फ्यूचर एनर्जी चॉइसेस के बारे में बात करी जानी है। थीम के ऊपर अब डिपेंड करता है कि क्या आपको थीम पता है या नहीं पता है, ताकि आप इसके आंसर को मार्क कर पाए। तो यस, इस बार का जो थीम है वो यही है, innovations for sustainable energy transition. तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, D will be the correct answer. ध्यान रखिएगा इस चीज के बारे में। थर्ड ग्लोबल री इन्वेस्ट ये आज हमारे प्राइम मिनिस्टर जो है लॉन्च करने वाले हैं। चलिए, प्री का मेंस का गाइडेंस प्रोग्राम है, तो इसके अंदर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। You can use the fifty percent coupon code winter fifty को यूज कर सकते हैं और इसमें आपको बेसिकली वेरियस वीडियो सीरीज जो है वो मिल जाएंगी, spectrum, Indian polity, art and culture, mains की भी इसके अंदर आपको राइटिंग प्रैक्टिस के लिए सीरीज मिल जाती है, सी सेट और प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज तो मिल ही जाती है। और इसमें क्योंकि वैलिडिटी दो साल की है तो मेरी गाइडेंस भी आपके साथ रहने वाली है, चाहे वो प्रीलिम्स के लिए हो, मेन्स के लिए हो या फिर इंटरव्यू स्टेज बाद में लबासना के लिए हो। तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं exam dot netmock dot com पे जाके, वहां पे इसे पहले चेकआउट कर लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। Which of the following statement is or are correct about Sahakar Pragya. Sahakar Pragya के बारे में बताइए, कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही है, कौन सा कथन आपका सही है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रिसेंटली इसके ऊपर न्यूज आई थी, वो भी देखेंगे, बट पहले it's a part of series of initiatives taken up by N S D C, National Skill Development Corporation, ताकि इंडिया की कोऑपरेटिव सोसाइटी को स्ट्रेंथन किया जा सके। हो सकता है it embodies enhancing National Skill Development Corporation training capacity through an elaborate network of eighteen regional training centers across the country. तो इसके अंदर अठारह रीजनल ट्रेनिंग सेंटर्स जो है उनको बनाया गया है ताकि नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के जो ट्रेनिंग कैपेसिटी है उसको इंक्रीज किया जा सके। सोचिए फिर डिस्कस करते हैं। चलिए डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ट्रेनिंग की बात हो रही है, बिल्कुल सही है, और यहाँ पे स्किल डेवलपमेंट की भी बात हो रही है, but this is this particular program Sahakar Pragya is not the part of series initiative जो कि एन एस डी सी ने लिए हैं, rather it is taken by N C D C, National Cooperative Development Corporation. So it's a part of series of initiative taken up by N C D C, that is National Cooperative Development Corporation, ताकि इंडिया की कोऑपरेटिव सोसाइटीज की जो स्किल है उसको स्ट्रेंथन किया जा सके। तो जो यहाँ पे बॉडी है उसका नाम गलत दिया हुआ है, तो पहली स्टेटमेंट गलत हो जाती है। यहाँ पे National Skill Development Corporation training capacity जो है वो इंक्रीज करी जाएगी, तो यस ट्रेनिंग यहाँ पे देने की बात करी जा रही है और वो भी अठारह रीजनल ट्रेनिंग सेंटर्स के द्वारा, और ये कहा गया कि अठारह फोल्ड यहाँ पे इंप्रूवमेंट देखा जाएगा। बट यहाँ पे एनहेंस जो करना है National Skill Development Corporation training capacity को नहीं करना है, एन सी डी सी की ट्रेनिंग कैपेसिटी को करना है। तो सेकंड स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट हो जाती है। एक बार देख लीजिए, क्योंकि इसे लॉन्च किया है Union Minister of Agriculture and Farmers Welfare ने, सहकार प्रज्ञा। एन सी डी सी जो है इसके अंदर ये ट्रेनिंग को इंपार्ट करेगा किसको? ये primary cooperative societies, primary P C S कह सकते हैं, प्राइमरी कोऑपरेटिव सोसाइटीज को ट्रेनिंग जो है रूरल एरियाज के अंदर प्रोवाइड करेगा। साथ में ही लाइनेक भी इसके साथ रहेगा। लाइनेक क्या है? Laxman Rao Inamdar National Cooperative Research and Development. तो इनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करी जाएगी। और ये कहा गया है क्योंकि अठारह रीजनल ट्रेनिंग सेंटर्स खोले जा रहे हैं तो एन सी डी सी की जो ट्रेनिंग कैपेसिटी है वो अठारह गुना जो है बढ़ने वाली है यहाँ पे। तो पी सी एस को ट्रेनिंग दी जाएगी, मतलब प्राइमरी कोऑपरेटिव सोसाइटीज को, और साथ में लाइनेक को, Laxman Rao Inamdar National Cooperative Research and Development Academy को यहां पर ट्रेनिंग जो है दी जाएगी। पैंतालीस न्यू ट्रेनिंग मॉड्यूल्स जो है वो भी सहकार प्रज्ञा के अंदर ऐड करे गए हैं। अठारह रीजनल ट्रेनिंग सेंटर जो है वो भी नेटवर्क को एक्सपेंड किया गया, ध्यान रखिएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन के ऊपर। पूछा गया which of the following does not form a component of agro processing cluster. तो एग्रो प्रोसेसिंग क्लस्टर अभी न्यूज में था, बताऊंगा क्या क्या इसके कंपोनेंट है। तो पूछा गया कि इसके अंदर इसके कंपोनेंट में क्या चीज इन्वॉल्व नहीं है। क्या रोड्स इसमें आती हैं, cold storage, minimum five acre of land. सोचिए फिर डिस्कस करते हैं कि एग्रो प्रोसेसिंग क्लस्टर के अंदर कौन कौन से कंपोनेंट्स आते हैं, सोचिए। चलिए देखिए, गवर्नमेंट की एक स्कीम है, the scheme for creation of infrastructure for A P C, that is agro processing clusters, जिसके अंदर गवर्नमेंट ने सेवन प्रोजेक्ट्स जो है इसको अप्रूव किया है अभी, ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर एग्रो प्रोसेसिंग क्लस्टर्स के लिए वो क्रिएट किया जा सके, और इसके लिए एलोकेशन किया गया दो सौ पैंतीस करोड़ का, ध्यान रखिएगा। तो दो सौ पैंतीस करोड़ का एलोकेशन सेवन क्लस्टर्स को प्रोड्यूस करने के लिए, क्रिएट करने के लिए दिया गया ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर वहां पे क्रिएट किया जा सके। अब आते हैं एग्रो प्रोसेसिंग क्लस्टर डेवलपमेंट के बारे में। एम क्या है स्कीम का? सबसे पहले तो यहाँ पे जो एंटरप्रेन्योर्स होंगे वो आके इन्वेस्टमेंट करेंगे, वो अपने यहाँ पे जो सेटअप करेंगे फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स है, इसके बारे में भी क्लस्टर में बात करी गई है। इन्वेस्टमेंट के बारे में बात करें तो यहाँ पे फाइव फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स जो है एटलीस्ट लगानी पड़ेंगी, जिसमें मिनिमम इन्वेस्टमेंट जो होगी वो पच्चीस करोड़ की रहने वाली है। At least ten acres of land जो है इसके अंदर रिक्वायर्ड होने वाली है। अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो इसमें हमने देखा था क्या क्या चीजें होनी चाहिए, बाउंड्री वॉल होनी चाहिए, रोड्स होनी चाहिए, drainage, water supply, electricity supply, ये सब चीजें आपकी बेसिक अनेबलिंग इंफ्रास्ट्रक्चर तो वहां पे होना चाहिए, क्योंकि अगर आप एक जगह अपनी यूनिट लगा रहे हैं एग्री प्रोसेसिंग क्लस्टर के अंदर, तो वहां पे जो यूनिट है उसके पास ये बेसिक अमेनिटीज तो होनी चाहिए, रोड्स होने चाहिए, ब्रिजेस होने चाहिए, बैकअप पावर बैकअप होना चाहिए, और इसके अलावा जो इलेक्ट्रिसिटी है वो तो होनी ही चाहिए, ड्रेनेज फैसिलिटी भी वहां पर होनी चाहिए, ऑफिस स्पेस की भी यहां पर बात करी गई है।
अगर हम बात करें कोर इंफ्रास्ट्रक्चर की, तो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर था। कोर के अंदर लैब होनी चाहिए, क्लीनिंग, ग्रेडिंग, सोर्टिंग, क्योंकि फूड प्रोसेसिंग कर रहे हैं तो वहां पे चेक तो करना पड़ेगा जो भी चीज आप बना रहे हैं। यहाँ पे इसके अलावा वेयर हाउस होना चाहिए, कोल्ड स्टोरेज, जो भी चीजें आपने बनाई उसको स्टोर करने के लिए कोल्ड स्टोरेज चेंबर्स होनी चाहिए, स्पेशल पैकेजिंग होनी चाहिए, ताकि एग्रो प्रोसेसिंग सेंटर के अंदर एक ही जगह के अंदर जो आप यूनिट लगाते हैं वहां पे आपको ये सारी फैसिलिटीज जब मिल जाएंगी तो ही आप अच्छे से काम कर पाएंगे। तो यहाँ पे हमने जो क्वेश्चन पूछा था कंपोनेंट्स के बारे में, तो यस रोड्स की बात करी गई है, यहाँ पे कोल्ड स्टोरेज की बात करी गई है और मिनिमम दस एकड़ ऑफ लैंड की बात करी गई है। तो इस वजह से तीसरी जो स्टेटमेंट है वो आपकी यहाँ पे तीसरा जो ऑप्शन है गलत हो जाता है, आंसर आपका हो जाएगा सी। और आपसे पूछा क्या था कि क्या इसमें नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पे गलती से भी बी मत मार्क कर दीजिएगा, आंसर will be सी, क्योंकि ये नहीं अवेलेबल है। Minimum ten acres of land जो है वो रिक्वायर है to be arranged either by purchase या फिर आप लीज पे लेते हैं तो तो यहाँ पे मिनिमम टेन एकर्स का जो क्राइटेरिया है वो जरूर ध्यान रखिएगा। Otherwise agro processing cluster development में होना क्या है, गवर्नमेंट जो इसमें दो सौ पैंतीस करोड़ लगा के एक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डेवलप कर रही है ताकि एंटरप्रेन्योर्स आए और अपनी प्रोसेसिंग यूनिट्स को वहां पर लगाएं। प्रोसेसिंग यूनिट्स के लिए उनको बेसिक अमेनिटीज और कोर इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो भी प्रोवाइड किया जाएगा और ये इन्वेस्टमेंट का क्राइटेरिया रखा गया है ताकि हर कोई इसमें नहीं जा सकता, छोटे छोटे जो एंटरप्रेन्योर्स होंगे वो नहीं जा सकते हैं। मिनिमम इन्वेस्टमेंट के लिए भी बताया गया ताकि सीरियस प्लेयर इसके अंदर आए और साथ में ही जो यहाँ पे लैंड की रिक्वायरमेंट है वो भी बता रखी है, लैंड परचेज करेंगे तो भी बता रखी है और चाहें तो वो लीज पे भी ले सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर एट को देखते हैं जो कि डिसैलिनेशन को लेकर है। डिसैलिनेशन के बारे में पूछा है कि बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। क्वेश्चन बनाया क्यों गया है, क्योंकि रिसेंटली महाराष्ट्र ने अनाउंस किया है कि वो एक डिसैलिनेशन प्लांट जो है वो कहां बनाने वाले हैं, वो मुंबई में एस्टैब्लिश करने वाले हैं। और ये अनाउंसमेंट के बाद महाराष्ट्र जो है अपने अपने फोर्थ स्टेट बन गया है कंट्री के अंदर जो ये एक्सपेरिमेंट करने वाला है। फर्स्ट स्टेटमेंट को देखते हैं, is it an inexpensive way of generating drinking water. तो मतलब जो पीने का पानी होता है उसको जनरेट करने के लिए डिसैलिनेशन जो टेक्निक है ये इकोनॉमिकल है, सस्ती है काफी। इसमें हाई अमाउंट ऑफ एनर्जी की जरूरत पड़ती है एंड हाईली कॉन्सेंट्रेटेड ब्राइन इसके अंदर एज एन आउटपुट निकलता है। ब्राइन क्या होता है वो भी हम देखेंगे, सोचिए इसके बारे में, फिर हम डिस्कस करेंगे। चलिए तो यहाँ पे सबसे पहले ये चीज जान लीजिए कि जो डिसैलिनेशन की टेक्निक है ना, जो ये टेक्नोलॉजी है, ये अभी उतनी ज्यादा डेवलप नहीं है, तभी इसी वजह से ये एक्सपेंसिव है। अगर ये इनएक्सपेंसिव होती तो क्यों नहीं हमने पूरा का पूरा जो कोस्टल वाटर है, जो समुद्र का पानी है, उसको हम पीने के पानी के तौर पे यूज करना शुरू कर देते। क्योंकि डिसैलिनेशन में यही होता है, जो आपका नमकीन पानी होता है उसको डिसैलिनेट करते हैं, उसमें से जो उसका नमकीन वाला कंपोनेंट होता है वो अलग करते हैं और उसको पीने योग्य पानी बनाया जाता है। तो ये जो पूरी की पूरी प्रक्रिया रहती है, पूरी की पूरी ये प्रोसेस रहता है, it is not inexpensive, it is It is an expensive process. तो पहली जो स्टेटमेंट है वो आपकी हो जाती है incorrect. High amount of energy की जरूरत पड़ती है, यस ज्यादा एनर्जी की जरूरत पड़ती है, इसी वजह से ये पूरा का पूरा प्रोसेस और भी ज्यादा कॉस्टली हो जाता है। तो सेकंड स्टेटमेंट भी आपकी ठीक है। यहाँ पे हाईली कॉन्सेंट्रेटेड ब्राइन जो होती है एज एन आउटपुट निकलती है। ब्राइन क्या होती है मैं अभी आपको बताता हूँ। तो तीसरी स्टेटमेंट भी आपकी ठीक है, आंसर हो जाएगा डी। Desalination जो एक एक्सपेंसिव वे है जिससे कि पीने के पानी को यहाँ पर हाई अमाउंट ऑफ एनर्जी को यूज करके प्रोड्यूस किया जाता है। देखिए इस तरीके से ये काम करता है। इसमें आपका जो समुद्र का पानी, जो आपका नमकीन पानी होता है, आप उसको अपने प्लांट के अंदर लेते हैं तो यहाँ से इनपुट होता है, और जो आपका रिवर्स ऑस्मोसिस का पूरा प्रोसेस होता है जो कि आप घरों में भी यूज करते हैं, उस पूरे प्रोसेस से होके पानी को गुजारा जाता है, ठीक है। Then वहां से पानी आपका क्लीन पानी निकलता है, लेकिन एट the same time जो आपका नमकीन पानी होता है वो भी यहाँ पर रिलीज किया जाता है। तो यहाँ पे जब आपको पीने का पानी, आप कह सकते हैं टू एन एक्सटेंट पीने का पानी है, इसके बाद और फर्दर ट्रीटमेंट इसके ऊपर किया जाता है, post treatment, reverse osmosis post treatment इसके ऊपर अप्लाई किया जाता है, एंड then finally आपको पीने का पानी मिलता है। और इस पूरे प्रोसेस में अलग अलग स्टेजेस के ऊपर आपका जो ब्राइन है, जो नमकीन पानी है, वो रिलीज होता है। बेसिकली ब्राइन क्या होता है, जो आपका सोल्ट कॉन्सेंट्रेशन होता है ना, पानी में से सोल्ट निकाल दिया तो जो सोल्ट का पूरा कॉन्सेंट्रेशन होगा उसको आप ब्राइन कहते हैं। और यहाँ पे बहुत सारी जगह पे ऐसा देखा गया कि इस ब्राइन को पूरे के पूरे जो सॉलिडिफाइड यहाँ पे सोल्ट रहता है, पूरा का पूरा कॉन्सेंट्रेटेड सोल्ट रहता है, उसको हम वापस से सी के अंदर रिलीज कर देते हैं। लेकिन काफी जगह पे ऐसा कंप्लेन भी किया गया है कि जब भी आप इस ब्राइन को रिलीज करते हैं बाकी पानी के अंदर, तो वहां का जो इकोसिस्टम होता है, पूरी की पूरी जो इकोलॉजी होती है, वो कहीं ना कहीं डैमेज हो जाती है। तो इसका एक सही तरीके से ट्रीटमेंट करना भी काफी जरूरी है, अदरवाइज जो हमारे सी एनिमल्स होंगे, जो हमारे सी स्पीसीज है, उनको नुकसान पहुंच सकता है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन को देखते हैं। Recent cyclone Nivar has made a landfall at. तो अभी रिसेंटली साइक्लोन निवार जो है काफी न्यूज में है। अभी न्यूज आई थी कि इसने एक जगह पे लैंडफॉल किया है, कहां पे किया है, केरला में, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, गुजरात। सोचिए फिर डिस्कस करते हैं। चलिए साइक्लोन निवार जो है south west Bay of Bengal पे ये स्टार्ट हुआ और फिर इसने वेस्टवर्ड डायरेक्शन में मूव करना शुरू किया three eighty kilometre east south east of Puducherry and four thirty kilometre south south east of Chennai. तो ये पूरा इसका जो रीजन है जो इसके अभी प्रभाव में आया हुआ है, so this is the region. और तमिलनाडु के अंदर लैंडफॉल करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो हमारा आंसर हो जाएगा सी। ये चीज भी ध्यान रखिएगा कि इससे पहले दो हज़ार अठारह में साइक्लोन गाजा आया था एंड उसके बाद अब यहाँ पे निवार आया, तो आंसर हो जाएगा हमारा सी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is the last question of today, जो कि I T C Z के बारे में है। तो इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन के बारे में पूछा गया कि बताइए कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। पहली स्टेटमेंट कहती है it is the region of ascending air, maximum clouds and heavy rainfall. तो ये एक ऐसा रीजन होता है जहां पे एयर ऊपर की तरफ जाती है, मैक्सिमम नंबर ऑफ क्लाउड्स होते हैं और रेनफॉल काफी ज्यादा होती है।
In the summer season the sun shines vertically over the Tropic of Cancer and I T C Z shift southward. तो समर सीजन में क्या होता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे जो आपका सन होता है वो शाइन करता है और I T C Z जो है वो साउथवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाती है। Southern I T C Z is the zone of clouds and heavy rainfall that affect India. तो सदर्न I T C Z जो होती है वहां पे क्लाउड्स काफी ज्यादा होते हैं और क्लाउड्स ज्यादा होने के साथ साथ वहां पे हैवी रेनफॉल भी होती है जो कि इंडिया को अफेक्ट करती है। सोचिए फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, तो अगर हम इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन की बात करते हैं तो यस, एक ऐसा जोन होता है जहां पे क्लाउड्स काफी ज्यादा होते हैं, एयर ऊपर की डायरेक्शन में जा रही होती है और हैवी रेनफॉल होती है। तो पहली स्टेटमेंट हो जाती है ठीक। Then अगर समर सीजन की बात करें तो देखिए एक बार समर सीजन में होता क्या है, सन जो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर वर्टिकली होता है और I T C Z जो है ना वो नॉर्थवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट करती है। तो यहाँ पे इसी वजह से इसे N I T C Z भी कहते हैं, नॉर्थ इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जन जोन। तो यहाँ पे सदर्न डायरेक्शन लिखा हुआ था, इस वजह से ये स्टेटमेंट हो जाती है आपकी गलत। सदर्न I T C Z जो है यहाँ पे क्लाउड एंड हैवी रेनफॉल होती है जो कि इंडिया को इंपैक्ट करती है। अगर बात करी जाए जो ज्यादा इंपैक्ट आपका इंडिया का होता है वो समर के टाइम पे होता है, क्लाउडेड रीजन होता है, ज्यादा रेनफॉल होती है और इंडिया जो है काफी हद तक यहाँ पर इंपैक्ट करता है। This is not true in the case of winter और या फिर सदर्न। तो यहाँ पे नॉर्दर्न I T C Z जो है that is the zone of cloud, that is the zone of heavy rainfall जो कि इंडिया को अफेक्ट करता है, ना कि सदर्न I T C Z. तो यहाँ पे तीसरी स्टेटमेंट भी आपकी इनकरेक्ट हो जाती है, आंसर आपका हो जाएगा A. In the summer season जो सन है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर वर्टिकली होता है, I T C Z जो है नॉर्थवर्ड डायरेक्शन में होती है जिसे N I T C Z भी कहा जाता है, और N I T C Z जो है it's a zone of cloud and heavy rainfall जो कि इंडिया को इंपैक्ट करता है। तो ध्यान रखिएगा इसके बारे में, आंसर आपका हो जाएगा ए। चलते हैं अब रिवीजन के ऊपर। हमारा जो दो सौ डेज का UPSC एग्जाम प्रिपरेशन का मॉड्यूल है उसे जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। So this will help you. तो इसमें आपको जो दो सौ डेज का एक पूरा प्लान होता है वो प्रोवाइड किया जाता है, जिसके अंदर आपको यहाँ पे अभी एक सौ एक लेक्चर्स दिख रहे हैं, तो मोर देन थाउजेंड लेक्चर्स जो होंगे यहाँ पे आपको कराए जाएंगे, मोर देन थाउजेंड क्विजेज जो होंगे और जो टेस्ट होंगे वो भी इसके अंदर अवेलेबल रहेंगे। सेवन थर्टी डेज की पूरी वैलिडिटी रहने वाली है, आप जब भी चाहें इसे आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। बट बेटर ये होगा कि प्रीलिम्स से पहले आप दो सौ दिन जो है लगातार इसके हिसाब से तैयारी करना शुरू करिए। जो एवरीडे बेसिस पे लेक्चर्स आपको दिए जाते हैं उनको देखिए, जिसमें current affairs भी कवर किया जाएगा, Indian polity, Indian Laxmikant, spectrum की सीरीज इसमें रहने वाली है, आर्ट एंड कल्चर रहने वाला है इसके अंदर, इंडियन इकोनॉमी रहने वाली है, साथ में ज्योग्राफी और हिस्ट्री के जो एंशिएंट पार्ट होता है उसको भी इसमें कवर किया जाएगा। current affairs का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है वो भी थरली जो पिछले पूरे एक साल का है इसके अंदर कवर किया जाने वाला है। तो दो सौ दिन के अंदर आपकी जो तैयारी होने वाली है वो आपकी हंड्रेड परसेंट तैयारी होने वाली है, ताकि प्रीलिम्स के अंदर आपके सक्सेस के चांसेस जो है वो ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट आप अचीव कर जाएं। तो यहाँ पे इस पर्टिकुलर सीरीज को चेकआउट कर लीजिएगा। टू हंड्रेड डेज का जो पूरा का पूरा शेड्यूल है वो इसके अंदर यहाँ पर दिया गया है। चलिए रिवीजन करना स्टार्ट करते हैं।
शुरुआत हमारी हुई थी यूनिसेफ को लेकर, तो यूएन चिल्ड्रन फंड के बारे में देखा था, नोबेल पीस प्राइज दिया जा चुका है और यूनाइटेड नेशन का पार्ट बना था उन्नीस सौ तिरपन के अंदर। अभी रिसेंटली जो वैक्सीन है उनको डिलीवर करने के लिए यूनिसेफ ने यहाँ पे अपना कमिटमेंट दिखाया है। BrahMos का जो नया वर्जन है लैंड अटैक वर्जन, उसको लॉन्च किया गया है, चार सौ किलोमीटर इसकी रेंज है। सुपरसोनिक मिसाइल है, मतलब ध्वनि की जो तीव्रता होती है, जो साउंड की स्पीड होती है उससे ज्यादा इसकी स्पीड है। इसे अंडमान निकोबार से लॉन्च किया गया है। I T act के बारे में देखा था, सेक्शन उनसठ ए के बारे में, तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में बताया गया था। यहाँ पे मोबाइल एप्स जो है, चाइनीज मोबाइल एप्स, उसको दोबारा से एक बार बैन किया गया है सेक्शन उनसठ ए के अंदर। National Nutrition Mission के अंदर किनको कवर किया जाता है ये देखा था, और यहाँ पे पचास परसेंट जो बजट है वो वर्ल्ड बैंक और दूसरे मल्टीलेटरल बैंक से पोषण अभियान के लिए लिया गया है। फिर री इन्वेस्ट के बारे में देखा था। आज से ये जो पूरा का पूरा कॉन्फ्रेंस स्टार्ट होने वाला है, प्राइम मिनिस्टर इसे लॉन्च करेंगे, तीन दिन का पूरा ये प्रोग्राम रहने वाला है और new and renewable energy ministry ने इसको ऑर्गेनाइज किया है। रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में इसमें बात की जानी है। Then इसके बाद डिस्कशन हुआ था हमारा सहकार प्रज्ञा के बारे में। सहकार प्रज्ञा के अंदर हमने देखा था कि कैसे N C D C national cooperative development corporation जो है वो यहाँ पे स्किल प्रोवाइड करने वाली है और जो कैपेसिटी है वो इंक्रीज होने वाली है। स्किल किसको दिए जाएंगे? प्राइमरी कोऑपरेटिव सोसाइटीज को। Then we discussed about agro processing cluster. इसमें roads, cold storage, minimum ten acre of land. हमने देखा था कैसे एंटरप्रेन्योर्स इसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर ध्यान दिया जाएगा और इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया भी हमने यहाँ पर जाना था। Then we talked about desalination, expensive, अभी ये टेक्नोलॉजी है, महाराष्ट्र चौथा प्लांट इसको लेके आ रहा है, पहले तीन स्टेट्स के अंदर ये प्लांट के बारे में बात करी जा चुकी है। ब्राइन इसमें रिलीज किया जाता है जो कि इकोलॉजी ऑफ सी जो होती है उसको यहाँ पर डैमेज कर सकता है। साइक्लोन निवार और साइक्लोन गाजा के बारे में हमने डिस्कशन किया था, तमिलनाडु में लैंडफॉल करने के लिए रिस्पॉन्सिबल ये रहा है। फाइनली I T C Z के बारे में देखा था, जो नॉर्दर्न I T C Z है उसकी वजह से हैवी रेनफॉल होती है इंडिया के अंदर। यहाँ पे जो डिफरेंस है समर एंड विंटर के अंदर वो भी हमने जाना था। Then last में हमारा यहाँ पे रिवीजन जो है वो भी कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन ऑफ the day जिसको आपको आंसर करना है to win the not P D F, to win the test series. Environment relief fund was established under which act? Environment relief fund जो है वो किसके अंडर यहां पर एस्टैब्लिश किया गया? लास्ट टाइम हमने देखा था। So if you want to win the free mock test series, इसका आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर करिएगा। Then question of the day के बारे में ये मेंस का क्वेश्चन आपका जो आप आंसर कर सकते हैं NetMock डॉट कॉम के अंदर। लास्ट टाइम जो करेक्ट आंसर किया है वो किया है तनुज भट्ट ने। तनुज भट्ट, आप मुझे at the rate Prince underscore Luthra पे बता दीजिएगा कि आपको जो mock test सीरीज जो आपने विन करी है यहाँ पर वो आपको हिंदी में चाहिए या इंग्लिश के अंदर। कमेंट सेक्शन में अपने मार्क्स जरूर लिखिएगा अगर आप उसे इंप्रूव होता देखना चाहते हैं तो। ये एक तरीके से अकाउंटेबिलिटी एस्टेब्लिश करता है आपकी, ताकि आगे आने वाले टाइम में आपकी परफॉर्मेंस और भी इंक्रीज हो सके। टेलीग्राम पे आपको पी डी एफ जो है लेक्चर की मिल जाएगी। Thanks for watching, see you the next time, have a nice day, goodbye.